जीवन में अगर दुखों का अंत हो जाए, परशानियों का अंत हो जाए, समस्याएं धेरे-धेरे समाप्त होने लगें, तो हमें खुश्यां मिलने लगती हैं। बुरी आपते मिट जाएं और इश्वर का आशिवाद मिल जाए गरहों का सपोर्ट मिल जाए तो खुशियां बरसने लगती है तो इस वीडियो में मैं आपके राशिफल के साथ साथ आपको वो भी कुछ चीजे बताऊंगा जिससे आपकी खुशी आपके कदमों में होगी य आनंद में होंगे और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राशिफल की और उसके साथ साथ हम जानेंगे आपके भाग्य को चमकाने के लिए कौन सा स्टोन आपकी मलत कर सकता है और उस स्टोन की कीमत क्या होगी ताकि आप कम कीमत में अपनी किसमत को चमका सकें तो राशिफल 30 और 31 जिनवरी 2021 क्या कहते हैं आपके सितारे यह जानकाई चंद राशियो नाम राशिय पर दाधारित होगी हम दो दिनों की बात करेंगे और दो दिनों में जानेंगे कि आपका भाग्य आपके सितारे आपके कितने साथ हैं और क्या उपाय आपको करने चाहिए और आज आपका जिरम दिन है, शादी की सालगिरा है इन दो दिनों में, तो मेही तरफ से बहुत-बहुत शुप काम ना है, ग्रोहों की स्तिती को अगर समझा जाए इन दो दिनों में, तो मैं आपको बताओं, सूर्ज जो हैं, शत्लों के घर पर हैं, चन्रमा आपने स्वयम म मित्र के घर पर हैं, मंगल जो हैं, स्वयम के घर पर हैं, बुद्ध मित्र राशी में हैं, ग्रु गुरु जो हैं, देव गुरु ब्रस्पती, ग्रह पती के साथ तठस्त हैं, लेकिन अस्त हैं, और मित्र के घर पर हैं, शुक्र और शनी जो हैं, वो अस्त हैं, स्वयम के घ द्विशानियूं का अंत बता रहा हूं आपके दुखों का अंत बता रहा हूं हर्मान जी एक ऐसे देवता हैं जो छण भर में शनी राहू केतू कि से मिलने वाले अशुप्रभाव हो चाहे हो सालह साती हो भागिया और बुद्ध ग्रह एक ऐसा ग्रह है जो व्यपार के लिए बुद्धी देता है जुबान अच्छी कराता है पढ़ाई लिखाई में हमें आगे कराता है और हमारे भागी को चमकाता है जिसकी वाणी अच्छी उसका सब कुछ अच्छा हमारे जीवन में हमें परशानियां दो ही चीजों से होती है या तो बुरी आत्तों की वज़े से किसी को शराब की आदत लग जाए जुवे की आदत लग जाए किसी को इदर दर फालतु घूमने की आदत पढ़ जाए किसी को काम ना करने की आदत पढ़ जाए किसी को मादने अन्य बुरी आते पड़ जाए तो वो इंसान बेकार हो जाता है पढ़ा लिखा इंसान भी मूर्ख हो जाता है या फिर अप्पे भूर प्रेत तंत्रबंत जालू टोना हो जाए बुरी नजर लग जाए या हमाई शरीर में कोई ऐसे रोग हो जाएं कि हम चाहकर भी बिस्तर से उटने ही पा रहे हैं या फिर हमारा पैसा जो है जो हमें पैसा बिजनस वेपार पढ़ाई में लगाना चाहिए वो पैसा बीमारियों में परिवार में लगा जा रहा है और हम हमाई शिक्षा से वंचित हो रहे हैं या हमाई पढ़ाई पूरी नहीं हो पा रही है ऐसी ब बागवान का नाम पिर फेंगे इसे में hamadjee को याद करेंगे तो हर्मान जी को जब आपको यात्करते हैं या उसकी कान की घली मानि-हकिक, जिस जड़ें पर होता है जिस वक्ति के हाथ में लिए घर पर या गलें में होता है या अबोटी के घर में दरिद्रता नहीं रहती शनी राहुके तू के प्रभाव नहीं रहते जादू ठोड़े नहीं रहते क्योंकि इसमें हर्मान जी की विशेश्क्रपा है और यह हरे रंग का पत्थर इसको मैकलाइट बोलते हैं यह आपके शरीर को अच्छा करता है बुद्र को श्च्तुरू से गरहों के शुबभावों से शनी की साड़े साती से या फिशनी की धैया से बचा रहता है और जीवन में तरक्की करता है तो आपका लक्षी सिर्फ जीवन में आवे बढ़ना है और जीवन में सफल होना है और एक अच्छा सुंदर श्रीर जो भगवादने दिया है उसमें अच्छा जीवन व्यतित करना है ना बिना रोग भी नहों पैसे की भी कमी नहों शिक्षा की कभी भी नहों और हमारे अंदर मर्यादा भी हो तो इसके लिए यह ब्रस्लेट आपके पास होना चाहिए यह ब्रस्लेट और साथ में मैं आपको दे रहा हूं इसी म लिए लिए और यह आपको आपके घर कमशा दिया जाएगा को यह दोनों चीजें यानि यह पत्थर लेने के लिए आपको एल-21 लिखना है और इसको यह वाट्सप नुम्बर पे भेज देना है साई जांकारी आपको मिल जाएगी कीमत है 2100 रुपए 2100 रुपए 31 तारिक तक यह सकी भी उसके बाद यह बंद हो जाएगी तो आप में जो भी लोग अपने जीवन में खुशियां पाना चाहते हैं एल-21 लिकर वाट्सप करें अभी करें और जीवन में आगे बढ़ें बात करते हैं आपके दो दिनों के राशी फल की बात करते हैं कुम रा दीन है तो आपर में नहीं साज़दारी होने की उमीद है तूी है उपसे नफिसा और भार मार बहने की उमीद है कुछ दीन को लेकर नहीं बढ़ने को लेकर तो अच्छा दिन है जमापूंजी बढ़ने का दिन है, शेयर बार्कर से नुकसान हो सकता है, समझदारी दिखाईएगा, आपकी सहत सामाने रहे की, बाहरी उल्टे सीदे भोजन को बत खाईएगा, और सही भोजन खाईएगा, जो पच जाए, नहीं तो गैस, एसडिटी या इन सब समस्याओं से परशान हो सकते हैं, अपनी दवा वगयरा वक्त पर लें, जो भी एक्सराइज या जो भी आपका रूटीन है, उसको फॉलो करें, महिलाओं के प्रती गलत वहवार नहीं करें, चाय घर हो, चाय बाहर हो, या कहीं पर भी हो, आपका कहीं पर पैसा फसा था, तो वो प्राप नहीं देना है, ना लेना है, सावधानी रखें, कोई भी निर्णे, भावोकतावश या किसी की बातों में आकर मत लीजेगा, सो समझ कर लीजेगा, नहीं तो नुकसान हो सकता है, आपकी संतान का साथ और सहीओग आपको प्राप्त होगा, जो भी लोग फार्मा की लाइन स से जोड़े हैं, उनको आज अच्छा लाव हो सकता है, विरोधी शत्रू जो है, वो आप अपनी चाल चलने में काम्याब होंगे, हो सकता है, विरोधीयों का जो चाल है, उसका असर आज आपको न दिखाई पड़े, इन दो दिनों में, आगी दापको दिखाई पड़े, सा भी करेंगे, अच्छा उसमें काम्याबी मिलेगी, कुछ मामलों में मानसिक और शारिरिक परिश्म दोनों होगा, बीते दिनों में जो हुआ सो हुआ, आगे की सोची है, आज की सोची है, और इसको भेतर बनाने की कोशिच करिए, शनी की सालसाती का प्रभाव आपके उपर है, इससे बचने के लिए हर्मान जी की उपासना सुबह शाम करते रहिए, और ये सूलेमानी हकी का यो ब्रसलेट है, इसको पहन लीजिए, हर्मान जी की करपा आपके उपर बरसेगी, जिन लोगों ने साथकों के रुद्राक्ष, लाजवर दरत्म पहने हुए हैं, अगर इसको धारन करते हैं, और साथ में मैलाकाइट पत्तर भी है, तो बुरी आप्तों से भी छुटका रहा हर्मान जी की भी करपा, और जीवत में हो जाएगी बल्ले-बल्ले, और साथ में जो मैलाकाइट पत्तर आपको फ्री बिल रहा है, इसको खुर पहनिये, किसी को जीवन में आगे बढ़ते चले जाएए, तो कुल मिलाकर आपके जीवन में ये दोनों चीजे, यानि ये ब्रसलेट है, और प्लस ये मैलाकाइट पर पत्तर है, वो बहुत कुछ अच्छा कर सकता है, अगर आप अपना भला चाहते हैं, तो L21 लिकर भेजिए, जो स्क्रीन लिकर आ रहा है, L21 वाटसेफ करिए, और 31 साइक तक की स्कीम है, और जीवन में आगे बढ़िए, 2100 रुपे में मैं आपको गैरंटी तो देता ही हूं, साप में विश्वास के दिलाता हूं, कि आपके काम लगभग लगभग पूरे हो जाएंगे, और आपको बहुत अच्छा पर निर्फर करता है, हम आपको वही चीज बसाते हैं जिससे आपको फाइदा होता है, बाकी इश्वार पर भरोसा रखें, और उसके साथ साथ जैसे आप रेमेडी करते हैं, वैसे ही ये भी एक रेमेडी है, और रेमेडी भी हम पर फलित होती हैं, और जिल लोग लोगा प्रतिशत्य कुश्यूब प्रतिशत्य बढ़ जाएगा नमस्कार